आपका तिसरे आईसी के तिसरे लेक्चर में आपका स्वागत है आज के दिन हम देखने वाले हैं सैमसंग के बोड के बारे में सैमसंग के बोड में हम ये फिप जनरेशन का बोड देख रहे हैं इसमें ये जी टी शेट 2,3 30% OCs 35 to 90 फी decir प्रागते स्वावर यृस है यृस के आप देखें जैसे यहां पर इट्री जुम दिया हुए है यहां पर यह जो बागाई यह नैटारस एकूं का भाग है यहाँ यहां पर आरेक्स बेंड पास फिल्टर लगा हुआ यह जी एसम के लिए लगा हुआ होता है दोस्तों यहां पर यह दिया हुआ है सब्सक्राइब दिया हुआ है तो दोस्तों हम अगर देख रहे हैं इसा दिया हुआ है तो दोस्तों हम ऐसा भी वोड मिलेगा ऐसे भी बूड मिलेंगे जिसमें नेटर सेक्शन में एक ही लगी हो यहां पर हम देख रहे हैं यहां पर इंटीना सॉकेट लगा हुआ यह ऐंटीनागि टीपस है लेकिन दोस्तों अगर ऐसा कोई आपके पास बूड आता है तो इसमें यह जू नेट्रॉक सेक्षर बना होगा बना होगा जैसे यहां पर यह फिम IC है फिम IC सी फिम IC में एंटीना स्विच और PFO ही है और इसमें जो RF IC जानी हम जो नेट्वर्क IC बोलता है वो नेट्वर्क IC का डिजाइन CPU के अंदर ही बनाया जाए यह हमें कैसे पता चल सकता है जैसे इसके लिए आम देख सकने हैं यहां बना होगा है तो इसमें CPU के अंदर ही बना हुआ है तो दोस्तों इसमें क्लियर हो जाएगा और देखिए और एक चीज़ दोस्तों यहां पर मैंने आपको पहले बताया था लगा होटा है लगन यहां पर इसका मतलब जो जो डिजायन है वह भी सिप्यू के अंदर ही किया गया है तो दोस्तों यहां पर हम देख रहं है करने अपर पावर क्रिया तो सबस्तों में देखा था पहले नोक्या के पहले एक सी एंदर डाल दिया गया है तो दोस्तों इससे आपको पाटा चल गई होगा कि कैसे बॉर्ड मिल सकते हमें तो दोस्तों आगे हम देखते हैं यहां फेर यह Bluetooth section दिया वहा है अगर आपके collectors यह पी यह gibirm आज है यहer है तो यहां परèse ब्लोम चला होगा है यह Bluetooth रिंख हुआ है Bluetooth section परेचानने के लिए आपको एसा कोई भी partners Temps Chelsea वाइट कलर का एंटीनना दिखाए वह लूटू Edna ही होता है और इसमेर यहां पर चलिए जाते सिंट यूई दिखाईए देलिए ऐहां किया है इसकलाओ तो आपको कुरी आपको या दिखा लेर डिए कर दोकार आप works सिप्यू के लिए यहां पर दर दीखी लिखा हुआ है, अब दुनों यह सब्धोरों सकते हैं यहां पर तो यह सॉफ्षटर के लिए इसमेियो स्वे में इंस्टे massively यह आंभासि का तो यह Less č और एक जैथ तो यहां पर दिस्प्ले बैक लाइट ड्राइवर आईसी यहां पर यहां पर यहां पर आप देख सकते हैं उसके बाद यहां पर यह LCD इंटर दिया हुआ है यहां पर LCD signal फिल्टर दिया हुआ आता है दोस्तों यह रजिस्टेंस के फिल्टर बने होता है जैसे सिगनल फिल्टर इसे हम बोलता है यह LCD के सिगनल फिल्टर करने के लिए यह रजिस्टर यहां पर नेटवर्क रजिस्टर यूज किया हुआ है तो यहां भी Cob scientific 212 1 देखग है तो यहां पर देख रहा है तो बेटरी चारज़िंग मॉड़िल दिया हूब यहां पर दीखिये दोस्तों यहांपर अच्छिण देते हुए यहां पर 1. एक शुचिए क्रिशाच दिया हुआ है यहां डाषी χिम में। यहां पर यह डिजाइन किया गया इ拔र यहां पर यह बी OLT के लिए इन उसके बाद यहां पर यह बी स्विंचिंग आपद यहां बला यहां पर अलग से एक स्विचिंग के लिए यहां पे कंपोनेस लगे हुए है यहां पर आईसी लगी हुए है चार लाग वाले 6 लग वाला है इस लगाए हुई है उसके बाद हमे बैटरी आगे डेखते हैं इसके लिए यहाँ इस आगे जो फिफ जैनेरेशन के नोकिया में देखा था उसके डिया हुआ तो दोस्तो यही था यहां पर इसमें यहीसे USB connector, earphone, earphone jack यहीसा दिया हुआ है और दोस्तो और हम देखते हैं यहां पर जैसे यहां पर जैसे इसमें audio IC, logic section IC तो logic section के लिए यहां पर तो direct keypad के तुरू और LED इसमें connected होती है तो उसके लिए खुछ नहीं है यहां पर दोस्तो audio section है audio section भी इसमें CPU में ही design किया हुआ है तो ऐसे board हम जो देख रहे हैं तो उसमें जैसे यहां पर यह हो गया CPU के अंदर यहां पर RF ICB है उसके बाद power ICB के अंदर design किया गया है और audio ICB के अंदर ही design किया गया है तो दोस्तों अगर आपको ऐसे Samsung के board मिले तो आपको easily ऐसे पहचानना है जैसे यहां पर anti ना हो और anti यहां पर ऐसा दिखे तो फीम IC होगी अगर आपको RF IC नहीं दिख रही है तो वो CPU के अंदर design हो सकता है आप वो crystal के तुरू पहचान सकते हैं आप पावर IC को पैचानने के लिए आप RTC देखके पैचान सकते हैं कि आप पावर IC इसमें कौन सी है तो दोस्तों यह एक छोटा सा वीडियो था अगर आपको यह वीडियो पसंद आया तो प्लीज इस वीडियो को लाइक करें अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप आप चैनल को सब्सक्राइब कर ले तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ईदा थैंक यू वीडियो में बस इतना